हेलो फ्रेंड, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Education Branch पे। आज हम देखे देखेंगे EDU TERIA का प्रैक्टिस सेट जो कि बिहार जीके कराने वाला है। टोटल 38 प्रैक्टिस सेट दिया गया है, जिसे एक एक करके पूरा करने की कोशिश करेंगे। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बिहार के किस भाग से सर्वप्रथम पुरापाषाणकालीन औजार प्राप्त हुए हैं? बिहार के किस भाग से सर्वप्रथम पुरापाषाणकालीन औजार प्राप्त हुए हैं? तो यह प्राप्त हुए हैं दक्षिणी भाग से, दक्षिणी भाग से। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार को जानने के लिए सर्वाधिक प्राचीन साहित्यिक स्रोत क्या है? बिहार को जानने के लिए सर्वाधिक प्राचीनतम साहित्यिक स्रोत क्या है? तो यह है अथर्ववेद, अथर्ववेद है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिंबिसार ने मगध साम्राज्य की राजधानी कहाँ बनाया था? बिंबिसार ने मगध साम्राज्य की राजधानी कहाँ बनाया था? तो यह बनाया था गिरिव्रज को, गिरिव्रज को, जिसे राजगीर के नाम से भी जाना जाता है। बिंबिसार ने ही किसका स्थापना किया था? तो हर्यक वंश की स्थापना किया था। हर्यक वंश की स्थापना किसने किया था? तो यह बिंबिसार ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मौर्यकालीन नगर प्रशासन में कितनी समितियों का सहयोग प्राप्त था? मौर्यकालीन नगर प्रशासन में कितनी समितियों का सहयोग प्राप्त था? यह समिति थी छः, छह समितियां थी। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ किया गया था? तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ किया गया था? तो यह किया गया था बस यह किया गया था तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में। अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीति किया गया था, जबकि पहली बौद्ध संगीति राजगीर में और दूसरा बौद्ध संगीति वैशाली में और तीसरा जो बौद्ध संगीति था वह हुआ था पाटलिपुत्र में, जबकि चौथा बौद्ध संगीति कुंडलवन कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रसिद्ध सूफी संत मखदूम अहिया मनेरी की दरगाह कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध सूफी संत अहिया मनेरी की दरगाह कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है बिहार शरीफ में, बिहार शरीफ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तुगलक काल के समय बिहार की राजधानी कहाँ थी? तुगलक काल के समय बिहार की राजधानी कहाँ थी? यह राजधानी थी बिहार शरीफ, बिहार शरीफ। नेक्स्ट है, मिथिला के कर्नाट वंश के शासकों की राजधानी कहाँ थी? कर्नाट वंश के वंश की राजधानी कहाँ थी? तो यह थी सिमरौगढ़। कर्नाट वंश की स्थापना किसने किया था? तो नान्यदेव, नान्यदेव। और अंतिम शासक कौन थे? तो हरिसिंह देव। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, इब्राहिम लोदी के शासनकाल में बिहार का वह सूबेदार जिसने सुल्तान के विरुद्ध विद्रोह किया था। इब्राहिम लोदी के शासनकाल में बिहार का वह सूबेदार कौन था जिसने सुल्तान के विरुद्ध विद्रोह किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दरिया खां नुहानी, दरिया खां नुहानी। नेक्स्ट है, खिलजी वंश के समय के कुछ सिक्के किस क्षेत्र में से प्राप्त हुआ है? खिलजी वंश के समय के कुछ सिक्के किस क्षेत्र से प्राप्त हुआ है? यह प्राप्त हुआ है भोजपुर से, भोजपुर से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है, वह प्रथम मुगल सम्राट जिसका राज्याभिषेक बिहार में हुआ था। कौन वह मुगल सम्राट था जिसका राज्याभिषेक बिहार में हुआ था? वह था, वह था कौन? Farrukh Siyar, Farrukh Siyar. Next question देखते हैं, बिहार में सैनिक अभियान आयोजित करने वाला पहला सुल्तान कौन था? बिहार में सैनिक अभियान आयोजित करने वाला पहला सुल्तान कौन था? यह सुल्तान था इल्तुतमिश, जो कि गुलाम वंश का था।
जिसे दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, बंगाल के किस नवाब ने मुंगेर को राजधानी बनाई थी? बंगाल के किस नवाब ने मुंगेर को राजधानी बनाई थी? यह बनाने वाला था मीर कासिम। मीर कासिम। बंगाल का पहला नवाब कौन बना था? तो यह बना था मुर्शिद कुली खां। मुर्शिद कुली खां। अलीवर्दी खां ने अंग्रेजों की तुलना मधुमक्खियों से की थी। अलीवर्दी खां ने अंग्रेजों की तुलना किससे की थी? तो मधुमक्खियों से की थी। नेक्स्ट है, बिहार को अलग राज्य के रूप में स्थापित करने के लिए किस राजनेता का सक्रिय योगदान रहा है? बिहार को अलग राज्य के रूप में स्थापित करने के लिए किस राजनेता का सक्रिय योगदान रहा है? ये योगदान रहा है सच्चिदानंद सिन्हा का। सच्चिदानंद सिन्हा का, जो कि संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी नौ दिसंबर नौ दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, सॉरी, उन्नीस सौ छियालीस को, इसमें अस्थायी सदस्य के रूप में चुने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के पहले सत्याग्रही कौन थे? बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के पहले सत्याग्रही कौन थे? तो यह थे श्री कृष्ण सिंह, श्री कृष्ण सिंह, जबकि दूसरे सत्याग्रही थे अनुग्रह नारायण सिंह। अगर भारत में बात की जाए तो भारत में प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रह सत्याग्रही कौन थे? तो थे विनोबा भावे। पहले कौन थे? विनोबा भावे, जबकि दूसरे कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। और तीसरे सत्याग्रही कौन थे? यह ब्रह्मदत्त थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पटना का चर्चित सचिवालय गोलीकांड कब हुआ था, जिसमें सात लोग मारे गए थे? पटना का चर्चित सचिवालय गोलीकांड कब हुआ था? या कहाँ में हुआ था? पटना में हुआ था। या कब हुआ था? यह हुआ था ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को, ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को, जो कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय यह कांड हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ की गई थी? तो यह प्रारंभ की गई थी आठ अगस्त को। आठ अगस्त के रात में ही जीरो आवर के तहत सभी बड़े नेताओं को क्या कर लिया जाता है? बंद कर लिया जाता है। नेक्स्ट है, इसमें इसी में जयप्रकाश नारायण को हजारीबाग जेल में बंद कर दिया जाता है। नेक्स्ट है सत्रह नंबर प्रश्न, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्वकर्ता कौन थे? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो यह नेतृत्वकर्ता थे वीर कुंवर सिंह। वीर कुंवर सिंह इनके द्वारा दबाया गया था तो डब्ल्यू टेलर के द्वारा, डब्ल्यू टेलर के द्वारा बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबाया जाता है। डब्ल्यू टेलर टेलर जो थे उस समय पटना के कमिश्नर के पद पर तैनात थे। नेक्स्ट है, बिहार में हुए नोनिया विद्रोह के दौरान कौन सा जिला प्रभावित हुआ था? नोनिया विद्रोह के दौरान कौन सा जिला प्रभावित हुआ था, जो कि सोरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध थे नोनिया विद्रोह? तो यह प्रभावित हुआ था, यह प्रभावित हुआ था सारण, वैशाली और पूर्णिया। सारण, वैशाली और पूर्णिया। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन के दौरान हुए नस, नशाबंदी आंदोलन में बिहार का कौन सा क्षेत्र प्रभावित हुआ था? असहयोग आंदोलन के दौरान हुए नशाबंदी आंदोलन बिहार का कौन सा क्षेत्र प्रभावित हुआ था? तो यह क्षेत्र प्रभावित हुआ था उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक या सभी है जो प्रभावित हुआ था। शाहाबाद, पटना, चंपारण और गया। असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ की गई थी? तो यह महात्मा गांधी के द्वारा एक अगस्त 1920 को प्रारंभ की गई थी, एक अगस्त 1920 को। और चौरा चौरी हत्याकांड जब हुआ था 1922 में तो इसे समाप्त कर दिया जाता है। यह भी ध्यान रखिएगा, चौरा चौरी हत्याकांड के कारण ही इसे समाप्त कर दिया जाता है। नेक्स्ट है, बिहार में किसान आंदोलन को प्रोत्साहित करने में महत्वपूर्ण योगदान किसने दिया था? बिहार में किसान आंदोलन को प्रोत्साहित करने में महत्वपूर्ण योगदान किसने दिया था? यह योगदान देने वाले थे, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। इसमें योगदान दिया था स्वामी सहजानंद, राहुल सांकृत्यायन, यदुनंदन शर्मा और कार्यानंद शर्मा, इनमें से सभी हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार में कौमी सेवक दल का स्थापना हुआ था। बिहार में कौमी सेवक दल का स्थापना कब हुआ था? इसका स्थापना किया गया था 27 नवंबर 1921 को, 27 नवंबर 1921 को। नेक्स्ट है, मध्यकालीन बिहार में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य केंद्र कहाँ था? मध्यकालीन बिहार में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य केंद्र कहाँ था? तो यह केंद्र था पटना और भागलपुर, पटना और भागलपुर। नेक्स्ट है, बिहार पहुंचने वाला प्रथम यूरोपीय व्यापारी कौन था? तो यह था पुर्तगाली। कौन था? पुर्तगाली था। नेक्स्ट है, बिहार में होम रूल आंदोलन के अध्यक्ष कौन थे? बिहार में होम रूल आंदोलन के अध्यक्ष कौन थे? तो यह अध्यक्ष थे मजहरुल हक, मजहरुल हक थे। नेक्स्ट है, देशेर कथा, देशेर कथा देश की बात के लेखक कौन थे? देशेर कथा के लेखक थे सखाराम देउस्कर, सखाराम गणेश देउस्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि 26 नंबर का प्रश्न दिया गया है, बिहार प्रांत का गठन कब किया गया था? बिहार प्रांत का गठन कब किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा 22 मार्च, 22 मार्च 1912 को, 22 मार्च 1912 को। 22 मार्च को ही क्या मनाया जाता है? बिहार स्थापना दिवस या बिहार दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है? किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ चौंसठ। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के द्वारा राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है। आर्टिकल एक सौ चौंसठ हो जाएगा। नेक्स्ट है, राज्य का वास्तविक प्रधान निम्न में से कौन होता है? राज्य का वास्तविक प्रधान निम्न में से कौन होता है? यह होता है मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री। नेक्स्ट है, पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को 50% आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को 50% आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो यह बना है बिहार, बिहार। नेक्स्ट है, बिहार विधानसभा में अनारक्षित सीटों की संख्या कितनी है? बिहार विधानसभा में अनारक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो यह सीट है दो सौ तीन, दो सौ तीन है।
नेक्स्ट है, स्वतंत्रता पश्चात बिहार में पहला चुनाव कब हुआ था? स्वतंत्रता पश्चात बिहार में पहला चुनाव कब कराया गया था? तो यह कराया गया था उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, दो सौ बावन ईस्वी में। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिला में सोमेश्वर की पहाड़ी स्थित है? सोमेश्वर की पहाड़ी किस जिला में स्थित है? तो यह है पश्चिम चंपारण में। नेक्स्ट है, विधान परिषद में सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? विधान परिषद में सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो यह होता है छः वर्ष का, छः वर्ष का। नेक्स्ट है, आपातकाल के समय किसी भी राज्य में विधानसभा की अवधि कब तक बढ़ाई जा सकती है? आपात के काल के समय में किसी भी राज्य की विधानसभा में की अवधि कब तक बढ़ाई जा सकती है? तो यह बढ़ाई जा सकती है छः माह। नेक्स्ट है, बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था? बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था? तो यह लगाया गया था nineteen sixty eight sixty nine में, nineteen sixty eight sixty nine में। नेक्स्ट है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार की ग्रामीण तथा शहरी जनसंख्या का प्रतिशत क्रमशः क्या है? ग्रामीण तथा शहरी का पूछा जा रहा है तो ग्रामीण का जनसंख्या कितना है? तो यह है 88, ग्रामीण की जनसंख्या जो है 88.7 परसेंट, जबकि शहरी जनसंख्या है ग्यारह पॉइंट थ्री परसेंट, ग्यारह पॉइंट थ्री परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या भारत में तीसरे स्थान पर है, पहले तथा दूसरे स्थान पर कौन सा राज्य है? जनसंख्या के, के मामले में बिहार का स्थान, स्थान कितना है? जो तीसरा है। पहला स्थान पर पूछा जा रहा है, पहला स्थान पर कौन है? तो पहला स्थान पर है यूपी, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। और दूसरे स्थान पर कौन है? दूसरे स्थान पे है महाराष्ट्र, दूसरे स्थान, स्थान पे है महाराष्ट्र। और बिहार का स्थान कितना है? तो यह तीसरा है। और चौथे स्थान पर कौन है? तो यह पश्चिम बंगाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार का पहला दूरदर्शन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो यह स्थापित किया गया था मुजफ्फरपुर में, मुजफ्फरपुर में। नेक्स्ट है, बिहार की प्रथम चीनी मिल मढ़ौरा की स्थापना किस वर्ष की गई थी? मढ़ौरा चीनी मिल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? जो कि कहाँ में है? सारण में है। कब की गई थी? पूछा जा रहा है कब की गई थी? तो यह की गई थी उन्नीस सौ चार ईस्वी में। नेक्स्ट है, बिहार का कौन सा जिला पड़ोसी देश नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है? पश्चिम चंपारण जो कि साझा करता है नेपाल के साथ सीमा, मधुबनी, अररिया, लेकिन शिवहर जो है, शिवहर जो है यह नेपाल से सीमा साझा नहीं करता है। नेक्स्ट है, बिहार के किस क्षेत्र में धारवाड़ चट्टान पाए जाते हैं? धारवाड़ चट्टान कहाँ पाए जाते हैं बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण पूर्व में। धारवाड़ जो चट्टान है वो बिहार के दक्षिण पूर्व वाले क्षेत्र में धारवाड़ चट्टान पाए जाते हैं। रोहतास और कैमूर वाले क्षेत्र में कौन सा चट्टान पाए जाते हैं? यह विंध्यन श्रेणी की चट्टान पाए जाते हैं, विंध्यन श्रेणी की चट्टान पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, गंगा के मैदानी क्षेत्रों की पुरानी कछारी मिट्टी निम्न से किस नाम से जाना जाता है? गंगा के मैदानी क्षेत्रों की पुरानी कछारी मिट्टी किस नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? यह हो जाएगा बांगर। पुरानी मिट्टी को बांगर कहते हैं, जबकि नई मिट्टी को क्या कहते हैं? नई मिट्टी को कहते हैं खादर। नई मिट्टी को क्या कहते हैं? खादर। और पुरानी मिट्टी को बांगर कहते हैं। इसको इस तरह से याद रखिएगा, ब से होता है बूढ़ा मतलब पुराना, और पुराना और ब से क्या होता है? बांगर।
आप इस तरह से कनेक्ट करके इसे याद कर सकते हैं। तो बांगर मिट्टी जो पुरानी मिट्टी है, बूढ़ी मिट्टी है, उसे हम पुरानी मिट्टी कहेंगे, जिसे बांगर को कहेंगे पुरानी मिट्टी और नई मिट्टी किसे कहेंगे, तो यह कहेंगे खादर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समुद्र तल से बिहार की औसत ऊंचाई कितनी है? इससे रिलेटेड मैं एक वीडियो डाली हूँ, प्लीज़ वो वीडियो जाकर के देख लें। समुद्र तल से पूछा जा रहा है बिहार की औसत ऊंचाई कितनी है, तो बिहार की औसत ऊंचाई है तिरपन मीटर, तिरपन मीटर है। समुद्र तट से अगर दूरी पूछा जाए तो बिहार की दूरी कितना है, तो यह दो सौ किलोमीटर, दो सौ किलोमीटर। नेक्स्ट है बिहार राज्य के मुख्य, बिहार राज्य की भू आकृति निम्न में से समानता किस प्रकार की है? बिहार राज्य के भू आकृति निम्न से किस प्रकार की है? तो इसकी आकृति है आयताकार। कैसी आकृति है? तो इसकी आकृति है आयताकार। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कोपेन के अनुसार उत्तरी बिहार की जलवायु को किस प्रकार विभाजित किया जाता है? यह बिहार को, बिहार को जलवायु को विभाजित किया जाता है सी डब्ल्यू जी से, सी डब्ल्यू जी से। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार का अधिकांश भाग निम्न में से किस प्रकार की मिट्टी से आच्छादित है? बिहार का अधिकांश भाग है निम्न में से किस प्रकार की मिट्टी से आच्छादित है? यह मिट्टी है, कौन सी मिट्टी है बताइए? यह है कछारी मिट्टी, कछारी मिट्टी, कछारी मिट्टी को क्या कहते हैं? जलोढ़ मिट्टी। नेक्स्ट है काली मिट्टी का क्या नाम है? रेगुर मिट्टी। काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी कहा जाता है, जो कपास के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है बिहार के कितने प्रमंडलों से होकर गंगा नदी प्रवाहित होती है? बिहार के कितने प्रमंडल से होकर गंगा नदी प्रवाहित होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सात, सात प्रमंडल से। आठवां प्रमंडल कौन है जिसे गंगा नदी नहीं प्रभावित होती है? तो यह है मगध। मगध से गंगा नदी होकर के नहीं प्रभावित होती है, मगध प्रमंडल से गंगा नदी नहीं प्रवाहित होती है। नेक्स्ट है ककोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में है? तो यह जिला है नवादा। कौन सा जिला है? नवादा। निम्न में से कौन सा जलकुंड राजगीर में स्थित नहीं है? कौन सा जो जलकुंड है जो राजगीर में स्थित नहीं है? मखदूम कुंड, मखदूम कुंड कहाँ है? तो यह राजगीर में है। सूर्य कुंड राजगीर में है। गोमुख कुंड यह भी राजगीर में है, लेकिन लक्ष्मण कुंड जो है राजगीर में नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार के किस जिले को मक्का का घर कहा जाता है? किस जिला को मक्का का घर कहा जाता है? यह जिला है बेगूसराय। यह कौन सा जिला है? तो यह है बेगूसराय। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर दो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसे शेयर भी करें। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद।